हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई इस्टडी फीट ऑफ फीजिकल एजूकेशन चैनल दोस्तों 50 MC की कोश्टन्स लेकर आज की सेसर में मैं आ गई हूँ एक एक कोश्टन्स आपके लिए मोस्ट इंपोरिट है आप पुरा वीडियो देखिएगा एक एक कोश्टन्स देखिएग चेप के साथ चेप्टरवाइज BC के कोश्टन्सilo में प्रेक्टिस करा हुआ है एन्द की सेसर में आपका चुरुणों पार्ट है तो चलते हैं आज की कोश्टन्स के तरप कोश्चन है दोस्तो विंड गेज का प्रियोग ट्रैक एंड फिल्ड की किन इस प्रधाओं में किया जाता है तो सबसे पहले जाने कि विंड गेज का प्रियोग किस लिए किया जाता है तो विंड गेज का प्रियोग हवा का वेग मापने के लिए किया जाता है और एक होता है वांड गेज का प्रियो नद्ट कि में किया जाता है और विंड गेज का प्रियोंग हवा का व्येगमापने के व्येयरeral किया शुद्ट की किया जाता है चार प्राइब करदाश्य कोकर हिए आप जानिए कि हो कि एंड लंभी कुट ट्रिपल जंट में मापा जाता है तो यहां पर राइट एंसर क्या हो जाएगा यहां पे सौ asleep दोसो मिटर न दूड हो जाएगा लंभी कूट एंड ट्रिपल जंप बी हो जाएगा तो को, खो के लिए मापा जाता है तो याद रखिए 100-200 मिटर दोड के लिए 10 सेकेंड का 10 सेकेंड तक हवा का वेग मापा जाता है and 110 मिटर बाधा दोड में 13 सेकेंड का हवा का वेग मापा जाता है लंबी कूद ट्रिपल जम में 5 सेकेंड के लिए हवा का वेग मापा जाता है जैसे की यूपी टीजेती दो हजजार 21 में लंबी कुल एंट ट्रिपल जम में हवा का वेग पूछा था नेक्ट कोशन है एंकर रॉनर का संबंद किस खेल तथा किस इस परधार से है तो दोस्तों ये आपको पता ही है कई बार रिबिट हुआ है रिले रनिंग के चौथे खिलाड़ी को एंकर रनर कहा जाता है नेक्ट है वाटर पॉलो का खेल किस फेडरेशन के अंतरगत आता है तो दोस्तों वाटर पॉलो का खेल जो है वो फीना के अंतरगत आता है फीना यानि फेडरेशन इंटरेशन डीनेशन इसको International Swimming Federation भी कहते हैं इसकी स्थापने 1908-1900 जुलाई को हुआ था रुसाने सुर्जल लैन में दोस्तों फीना के अंतर का Swimming, Diving, Water Polo, Synchronous Swimming, Open Water Swimming आधी आते हैं इसको ध्यार में रखेगा इंसली का संचालन प्रतिविताओं का फीना के करता है दोस्तों, Medicine Ball Throw से क्या मापा जाता है तो दोस्तों कोई भी Throw कर रहा है इसका मतलब गत्य और सक्ति दोनों लग रहा है तो यह Explosive प्लावब, इस फोटक सक्ति को मापता है लेकिन किसके भी इस फोटक किस अंग के तो किसे फोटक कर रहा है अपने बाहन से तो यह किसको मापेगा तो यह Explosive Explosive Power of Arm and Shoulder कंदे और हाथ की जो है बाहन की Explosive Power of इस फोटक सक्ति को मापता है टेक्ष्ट है O2CO2 का आदान प्रदान हमारे सरीर में कहा कहा होता है तो एक तो फेपलो में अलवलाइज होता है वहाँ पे गैसु का आदान प्रदान होता है एक सेल में वहाँ से यह हमोगलोबिन होता है सुधर रखते ले करके जाती है वहाँ पे सेल जो है ऑक्सिजन को ले लेता है कार्बन डेक्साइड को फिर से वापस कर देता है तो यहाँ पर एलोलाइज एंसेल में आक्सीजन और कर्बन अक्साइड के क्या होता है अदान प्रदान होता है नेश्ट है भारत का सबसे बड़ा क्रिकेट इस्टेडियम कौन सा है तथा कहां इसी थे तो दोस्तो भारत का सबसे बड़ा क्रिकेट इस्टेडियम अहमरावाद गुजरात में नरेंडर मोधी इस्टेडियम है बरतमार में भारत का नहीं पुरी वर्ल का सबसे बड़ा क्रिकेट इस्टेडियम या बन गया है नेक्ष्ट है आई ओ ए का गठन किस वर्स हुआ आई ओ ए इंडियन उलम्पिक एसोसीय से ने भारती उलम्पिक संग का गठन 1927 में किया गया सरदुराबजी टाटा के द्वारा बतमान अध्याच है पीटी उसा नेक्ष्ट है FIG किस स्खेल की रूफ रेका है दोस्तों कोस्टन में अंसर दीजिए जिमनास्टिक कोस्टी सूटिंग तिरंजा जी किसकी है FIG यानि इंटरेशन जिमनास्टिक फेडरेशन जिसकी इस अपना टेश जुलाई 1881 लुसाने स्रुजनल में हुआ था तो दोस्तों यह जिमनास्टिक से रिलेटेड हैं और FIG इंटरेशन जिमनास्टिक फेडरेशन के अंतरगत artistic gymnastik acrobatics gymnastik aerobics gymnastik rhythmic gymnastik and trampoline gymnastik आता है and next question है SAI यानि sport authority of India भारत सरकार की किस मंत्राले के अंतरकत आता है तो दोस्तों यह UI on खेल मंत्राले के अंतरकत आता है sport authority of India की सापना 25 जनवरी 1984 को किया गया नेश्टा मनुस्तिक के सरीर को सबसे पहले उर्जा कौन सा पुसकता तो देता है तो कार्भोहाइडेड की ATP की प्रोटीन की वसा तो दोस्तों सबसे पहले उर्जा सरीर को कौन सा देता है कार्भोहाइडेड देता है कौन देता है कार्बो हाइड इंस्टेंट इनर्जी सोर्च होता है कार्बो हाइड इस्टें नाकॉल टूनामेंट में अगर 27 टीमें हैं और 4 टीमों को सुपर सीड किया जा रहा हो तो पहले राउन में कितने मैच होंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपको याद रखना है सुपर सीडिंग उसको दिया जाता है तोनामेंट के रोमांज को और अधिक बनाए रखने के लिए टीमों को सुपर सीडिंग दिया जाता है यदि टीमों कोई संख्या बहुत जला होती है तब ऐसा किया जाता है सुपर सीडिंग जो प्राप्त अच्छी टीमे होती है वो सीधे अगले राउंड क्वाटर फाइनल में खेलती है तो यहाँ पे आपको ध्यान देने वाले बात यह है कि पहले राउंड में टीमों की संख्या ग्याद करने का सुत्र होता है यन माइनस नमबरा बाई अपान टू तो 27 टीमे है तो क्या हो जाएगा टू के पावर फाइफ यानिकी 32 माइनस 27 तो कितना आजाएगा 32 माइनस 27 तो 5 आजाएगा यानिकी बाई कितना दिया जाएगा 5 इतना तो किलियर हो गया ठीक है बाई 5 दिया जाएगा सुत्र क्या होता है यण माइनस नमबर आप बाई अपन 2 तो यण कितना है 27 है नमबर आप बाई कितना दिया जारा है 5 दिया जारा है वाउरा अपन 2 27 में से 5 आप घटाएंगे कितना बचेगा दूस्तों 22 यानि 22 बटा 2 राउन कि कितना आया, 11 निकी पहले राउंड में कितने टीम खेल रहे हैं, 11 तीम ए, ठीक यहां पे पहले राउन में 11 तीम ए आगये हैं पहले राउंड में 11 टीम से आपकी खेल रही है यह आ गया लेकिन अब कह रहा है उस 11 टीमों में से चार टीमों को सुपर सिटिंग दिया जा रहा है तो 11 में से आप चार घटाएंगे कितना आएगा दोस्तों साथ आ जाएगा तो कुल कितने पहले राउंड में मैच खेले जाएंगे तो क्या अंसर हो जाएगा साथ मैच आईवोप कि आपको समझ में आया होगा पहले राउंड की कुल टीम गयात कर लिजे 11 आया उसमें से आप जितना सुपर सिटिंग दिया घटा दीजे आज आएगा एंसर आईवोप कि आपको समझ में आया होगा सबसे पहने जानिए कि मेराथन की दूरी कितनी होती है 42.195 km यानि 26.385 गज और उसका हॉफ कर देजिए तो क्या हो जाएगा 21.42 यानि 21.097 km सरीज की सबसे छोटी अंतर इस्तरावी ग्रंथी इंडोक्रैन क्लेंड कोन सी होती है दोस्तो यहाँ पे जब पिनियल ग्रंड दिया रहेगा तो पिनियल ग्रंड सबसे छोटी ग्रंथी होगी अंतर इस्तरावी जब पिनियल ग्रंड नहीं दिया रहेगा तो वहाँ पे पिट्रिट्री ग्रंड यानि प्यूस ग्रंथी हो जाएगी सबसे छोटी अपयोध ग्रंथी को इसलिए कहा जाता है क्योंकि अन्य सभी अन्ता इस्टरावी ग्रंथियों का नियंतर करती है नेश्ट दोस्तो आरबीटर का संबंध किस खेल से है दोस्तो š democrat का संबंध जो है सत्रणजिके रेफरी से है किस से है सत्रंज के रेफरी से है यह याद रखिएगा नेश्ट विटामिन B12 की कमी से कौन सा रोग होता है तो आपको पता है कि विटामिन B12 की कमी से जो है पर्निसस एनिमिया रोग होता है या निरक्त की कमी हो जाती है तो एनिमिया हो जाता है B6 की कमी से भी एनिया होता है और B12 की कमी से भी B12 की कमी से पर्णिसस एनिया होता है विटामिन B12 का रसानिक नाम है साइनो कुबाल्बिन एक मात्र विटामिन होता है जिसमें कुबाल्ट धातू सहयोगी तत्यू के रूप में कारिकरता है B12 ज़को निमार में सहायक होता है DNA के sensation में भी सहायक होता है तो याद रखेगा एड़ 4 बेसे autour नेक्स्ट कोच्छन है लेप्रोसी कौर्ड किसके कारण फैलता है तो दोस्तों लेप्रोसी को पैणस से दिजी भी बूला जाता है यह बैक्ट्रिया के करण फैलता है किसके करण बैक्ट्रिया के करण वो भी किस बैक्ट्रिया करण माइक्रो बैक्ट्रियम लेप्री बैक्ट्रिया के करण नेक्स्ट है हाइड्रोफोविया रो किसका एक अन्य नाम है तो दोस्तो हाइड्रोफोविया जो है रेवीज को बोला जाता है किसको बोला जाता है रेवीज को ठीक है जो संक्रमित इस तंधारियों को काटने से पागल कुत्ता, पागल भेड़िया, पागल जनौर के काटने से फैलता है रेवीज को हाइडोफोबिया और अलग रोग भी बोला जाता है यह रहब्डो वाइरस से फैलता है रेवीज जो तंत्री का तंत्र को प्रहाविद करता है और इसमें क्या होता है ज्वर भी होता है सौस लेने में परिशानी होती है पानी से डर लगता है जो कई बार आयसा पुछा गि बीमारी से पानी से डर लगता है तो रेवीज से नेक्टो है टेटनेस नामक रोग किस तंत्र को प्रहाविद करता है तो दोस्तो जो टेटनेस होता है उसे धनुस टंकार रोग लागजा आदी नामने से जना चाथा है और Clostridrium Titanium नामक Wacteria से फेलता है या दोस्तों प्रवाइट किसको करता है हमारे नर्वास सिस्टम को उसे जो कंट्रेक्ट होती है अंगों से तूटने लगती है सरी में जटका भी होसी ज़सा आप महसूस होता है Next है सूरी की तेज गर्मी के कारण चमडी लाल वो काले बढ़ जाए तो उसे हम क्या कहेंगे तो दोस्तों आप सबको पता है उसे Sun Burn कहते है क्या कहते है Sun Burn Next है अगर 21 टीमे हो तो नाकाउट टूनामेंट के दुसरे क्वार्टर में कितनी टीमे जाएंगे तो दोस्तों quarter की बात पुछा है round की नहीं तो जब टीमों की संख्या 16 या 16 से ज़्यादा हो तो आपे round में बाट करके half में बाट करके quarter में बाटा जाता है तो quarter में बाटने के लिए हम क्या करेंगे 21 में 4 का भाग देंगे 21 बटा 4 तो कितना आएगा दोस्तों तो 4, 25 पांच आएगा एक सेस बच जाएगा ठीक एक सेस बच जाएगा ठीक पांच आएगा और एक सेस बच जाएगा तो इसको चार quarter में हम बाटेंगे तो यहाँ पे 1, 2, 3, and 4 तो पांच पांच टीमे सभी में बाट दिये ठीक है पांच पांच बाट दिये एक क्या हो क्या रहा है कि 21 टीमे हो तो नाकाउट टूनामिन के दूसरे quarter में कितने होंगे तो एक सेस बचा है तो जो बचा हुआ सेस होता है उसको quarter में बाटने का रूल होता है कि प्रथम जो बचा हुआ सेस है उसको प्रथम को पहले quarter में रख देंगे यहाँ पे 5.1 यानि कि 6 हो जाएंगे प्रथम को पहले quarter में दूसरे को तीसरे quarter में और तीसरे को दूसरे quarter में चौथे को चौथे quarter में तो एक 6 बचा ही था यह पहले quarter में आ गया तो 6 हो गया और सभी में दूसरा तीसरा चवथा क्वाटर में पांच पांच खिलाड़ी तीमे ही आएंगी तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे आंसर राइट हो जाएगा आपका पांच ठीक है यहाँ पे पांच आपका राइट हो जाएगा ठीक है दूसरे जाता है आसन नंबर को राइट होगा नेश्ट है मैडिसिन बाल थ्रो से क्या मापा जाता है कोशन रिपीट हो गया इसी सेशन में तो यहां पर राइट एंसर हो जाए का आसन नंबर को आर्म एंड सोल्डर एक्स्प्लोसिव इस्टेथ यानि भी स्फोटक चंता है हमारे कौसा सिधान पर प्रकाश डाला हैं तो इन्होंने एंपॉर्डिस्टिंग पर थियर्या कंडिस्ञिग पर प्रकाश डाला है किसी बच्चे की जन्म तिथी को कौन सी आयू कहा जाता है तो यहां पर जो हम अलों विज्ञान में सहीर रचना विज्ञान के अधार पर आयू ज्यात करने की चार भीतिया है इनोटोमिकल एज मैंटल एज फिज़ोलोजिकल एज एन् क्रोनो लोजिकल एज मापा जाता है तो उसे कि क्रोनोलोजिकल एज आपकास राइट एंसर ब्हुँए जैसे कि हम लोग अपना जरमतित्री लिखते हैं और अन्य जगहों पर पर क्रोनोलोजीकल एज में लिखते हैं कालकरम आयू जिससे कलेंडर आयू की नाम से भी जाना जाता है इसको स्कूल तथा मॉकसिट की आयू की नाम से भी जाना जाता है जैसे 12-5-1972, 8-12-mai-1972, इस प्रकार एक chronological age है, कालक्रम आयू, और anatomical age क्या होती है, जिसमें अस्थियों, दातों की गणना करके, आयू जात किया जाता है, जैसे हमारे दाहिने हाथ की radial bone का प्रयोग करके, हडियों की आयू जात किया जाता है, इसलिए दाहिने हाथ की radial bone क X-ray age के नाम से जाना जाता है, तिसरा होता है, physiological age, इसमें सारी क्रियात्मक आयू गहा जाता है, जैसे जो हार्मोनल चेंजे जाते हैं, लापालक बलिकाव में, उसके अधार पर, आयू जात किया जाता है, जोता होता है, mental age, मांसिक आयू, जिसको ग्यात करने का सुत्र होता है, में, बटा, सी, यानि, mental age, upon chronological age, गुरिसो, लेश्ट है, बियो टू मैक्स से क्या मापा जाता है, बियो टू मैक्स, मतलब होता है, अधिक तम ऑक्सिजन ग्रोल करने की छंता, तो दोस्तों, इसे वाइडल कैपिसिटी मापा जाता है, क्या मापा जाता है, बियो टू मै सोरी तोस्तों, यहाँ पर, ऐरोग कर पेसिटी, बियो टू का मतलब होता है, अधिक तम ऑक्सिजन ग्रोल करने की छंता, यानि जब हम इतना जदा अभ्यास करते हैं, कि उस समें, पुरे जोर सी सांस लेते हैं, भारी मात्रा में, वहाँ बियो टू मैक्स काम करता है, अधि यह जी कोश्चन है आप पहले से पढ़ते आ रहे हैं कि दाथ का जो इनेमल होता है वो सबसे कठोर भाग होता है नेक्ष्ट है पहली बार किस उलम्पिक में सपत लिया गया तो मैं आपको दो तिन बार या हर बार बताई हूं पूनिस सो बीस एन्टवर उलम्पिक में सपत भी लिया गया और उलम्पिक झंडे को भी फ़राय गया नेक्ष्ट है एसी एल इंजरी का संबन सरी के किस भाग से है तो दोस्तों एसी एल का मतलब होता है एंटिरियर क्रूसियेट लिगामेंट ठीक है क्या होता है एंटिरियर क्रूसियेट लिगामेंट या घुटने के बीच में होता है या पिंदली की हड़ी को जाओं की हड़ी के सामने खिसतने से रोकता है और पूसों की तुलना में महिलाओं में असी एल फटने की संभाणा अधिक होती है एंटिरियर जो इंजरी होता है कहां पर लगता है नही नेक्ट है हेरी देटी यानि वंसा नुक्रम से प्राप्त मधुमें यानि डाइबेटीज को क्या कहा जाता है तो दोस्तों डाइबेटीज इंसुलिंग की कमी से होता है लेकिन वंसा नुक्रम एक पीडीज से दुसरे पीडीज में जाता है उसको टाइब टू जो annecters प्रोटीन का सबजसे अच्छा स्रोत की से इतना ओफनों दिया है उसलिक स Bono जाता है इसक्षी मेट्र डवर के लिए टाइम कीपर कुटा देख कर इंगर तो चिंगारी या फायर ठीक है चिंगारी यानि फायर की जो होती है चिंगारी को देखकर इस्टार्ट करते हैं पूर किया जाता है। तो दोस्तो है सत्रंज में चेस में स्वीश इस्कोर सिस्टम का परियोग libro किया जाता है। पूर्छ से समदित है। नेक्स है जिस प्रकाई युनान की भासा को ग्रिक कहा जाता है तो रोम की भासा को क्या कहा जाता है तो दोस्तों युनान की भासा को ग्रिक कहा जाता है तो रोम की भासा को लैटीन बोला जाता है कौन सी भासा लैटीन भासा जोड के पास हड़ियों को आपसे बात कर कौन रखता है तो कई बार मैं बताएंगे कि दो हड़ियों को बीच में जोड़ों पर जोड़ता है लिगामेंट तो लिगामेंट बात कर रखता है एंड कंकाल मांस्पेशी यानि कि इसके लेटल मसल्स को हडियों से जोड़ता है टेंडन नेवश्था चमड़ी की तिसरी परत तथा मांस्पेशी को कौन जोड़कर रखता है तो ओ होता है आपका एल्यू एलर एल्यू लर ठीक है सबसे उपरी परत को डर्मिस फिर उसके बाद एपिडर्मिस एल्यू लर फिर एल्यू पोर्ट टीस्यू होता है जिसमें वशा फैटी एसी रग्लिस्टास के रुप में जमा रहता है सबसे निचली परत नेश्ट है मद्य कान की छोटी तीन हडियों में सबसे बड़ी कौन सी हैता है तो कान के अंदर तीन हडियां पाई जाती है उसको याद करने का ट्रिक मैंने बताया है मिस यानि मैसे मैलियस इसे इनिकस यास से इस्टेपस तो सबसे बड़ी होती है मैलियस तीकЬ और सबसे चोची होती हैस्टेपस दोनों हदी में तीन-इन रायख होती है यानि6 दोनोंroe काननी ठीक है मैश्शर रगत का रंग लाल किसके कारण होता है आप शब को पता है आप बच्वzn से दे पढ़ रहा है हीमोगलोबीन के कारण और हीमोगलोबीन उपसित आयरन के कारण हीमोगलोबीन हीम प्लस गुलोबीन यानि हीम मतलब होता है आयरन और गुलोबीन मतलब प्रोटीन यानि आयरन प्रोटीन से मिलकर बना होता है हीमोगलोबीन के उपसित का रंग जो है उलाल दिखाई देता है नेक्स है तात्या टोपी नगर अंतराश्टी एफलैटिक इस्टेडियम कहां पर इस्थित है तो दोस्तो तात्या टोपी नगर अंतराश्टी एफलैटिक इस्टेडियम इस्थित है भोपाल में कहां पर है भोपाल में याद रखेगा नेक्स्ट है Ace Bog hockey अंतराष्टिय इस्टेडियम कहां पे इस तित है Ace Bog hockey अंतराष्टिय इस्टेडियम जो है वो क्या भी है आपका भोपाल में मद्यपर्दिश भोपाल में नेक्स है सरी का सबसे बड़ाँ अंग क種 सा है दोस्तों समसे बड़ी ग्रंती की बात करेका तो लीवर होगा यानि यकृत समसे बड़ी अंतह हित्रा भी ग्रंती की बात करेका थायराइड होगा तो सभी में different समझेगा नेक्स्ट है अंग्राजी में discuss की spelling क्या होगी दोस्तों ऐसा question तो पुछेगा नहीं तो आपसा number goya पर राइट होगा D-I-S-C-U-S नेक्स्ट है running distance radius कितना होता है अगर 80 meter का सिधा track हो तो दोस्तों 4.0 meter track बनाने के लिए 80 meter सिधा track होता है तो इसके लिए जो radius होता है running distance वो 38.1 meter होता है इसको एक अलग से वीडियो में बनाया जाएगा दोस्तों जो आपके running होता है जो track and field होता है track होता है बनाने का जो फार्मूला next है wind pipe का दुसरा नाम क्या है तो दोस्तों जो हमारे track या होती है स्वास नली उसी को wind pipe कहा जाता है तो ट्राइकिया को कहा जाता है next है बीस्वा लेनियम olympic किसे कहा जाता है तो दोस्तों Sydney olympic Sydney Australia olympic को जहां पर सबसे पहले और doping के विरुश सपत लिया गया था नेक्स्ट है आँक का कौन सा भाग दान दिया जाता है आप अपको पता है आप का cornea जो है ओ दान दिया जाता है क्योंकि कार्णिया ही खराग हो जाते हैं तो मिंदी खाय नहीं देता नेश्च है प्रतं वॉर्ल टी ट्विंटी कब का आईजन कहा किया गया था है तो प्रतं वॉर्ल टी ट्विंटी कब का आईजन जो है वो किया गया था दच्छिर अफरिगा में पीटी संप्राज का संबंद किस खेल से है तो पीटी संप्राज का संबंद जो है वो टेनिस से है नेक्ट है डेविस बेक हम किस खेल से समधित है तो आप सबको पता है डेविस बेखम जो है वो फुर्वाल से रिलेटिड है तो दोस्तो एधा आज की सेशन ने 50 MC की कोशन्स जो आपके लिए most most important है आई होब कि सभी कोशन्स आपको समझ में आया होगा जो भी डाउट होगा कमेंट पर बिताइए और ज़्यादे ज़्यादे वीडियो को शेयर भी कीजिए दोस्तो मिलते हैं नेक्स वीडियो प्रैक्टीस में तब तक के लिए जैह हुंद है